दोस्तों नमस्कार, welcome back to newspaper analysis video of BCW। आज का NEWSPAPER जो है इसमें मेंस रिलेटेड आर्टिकल थोड़े कम हैं, लेकिन बहुत सारे छोटे-छोटे आर्टिकल्स हैं, छोटे-छोटे न्यूज़ एलिमेंट हैं जो हमारे प्रीलिम्स में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है, लेकिन फिर भी हम सबको डिटेल से देखेंगे। और एक आर्टिकल हम द हिंदू का देखेंगे जो इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड है, मुझे लगा थोड़ा रेलिवेंसी है तो इसको हम लोग देखेंगे, चूँकि इसमें आज आर्टिकल मेंस रिलेटेड काफ़ी कम है। तो अभी इसराइल और गज़ा का हमेशा कुछ ना कुछ चल रहा है, इसराइल गज़ा, अब तीसरा फैक्टर ईरान भी आ गया, तो हमेशा कुछ ना कुछ न्यूज़ में रहेगा, आपको उसको इग्नोर करके चलना है, बिल्कुल नहीं ध्यान देना है उसमें, है ना। अभी देखो यहाँ पे <clears throat> एक कंट्री है रवांडा। रवांडा कौन से कॉन्टिनेंट में है, क्या ये लैंडलॉक्ड कंट्री है, क्या ये अफ्रीका के जो मिनरल रिच रीजन है उसका ये पार्ट है, इसके अराउंड कौन-कौन सी कंट्रीज हैं, ये आपको जानकारी होनी चाहिए। फिर हम देखेंगे यहाँ पे Vietnam paddy farmer reduce methane emissions through innovation. ये आर्टिकल हमारे <clears throat> क्लाइमेट चेंज से इंपॉर्टेंट है। क्लाइमेट चेंज क्यों हो रहा है? क्लाइमेट चेंज होने का बेसिक जो प्राइम रीजन है वो है ग्लोबल वार्मिंग। अब ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है, मतलब अर्थ जो है, अर्थ का एटमॉस्फेयर जो है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड है, उसमें मीथेन है, नाइट्रस ऑक्साइड है, एच एफ सी है। तो क्या होता है, जो हीट आया इधर आया और कुछ हीट जो है वो रेडिएट होगा आगे, तो जो रेडिएट होगा वो ट्रैप हो जाता है इसमें, ठीक है। और ट्रैप होते होते इतना ज़्यादा स्टेटस बढ़ जाता है उसका कि वो जो है नॉर्मल एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर को राइज करने लगता है। तो टिल नाउ हम लोग लगभग 1.2 से 1.4 डिग्री सेल्सियस राइज टेम्परेचर हो चुका है हमारा प्री इंडस्ट्रियल एरिया, एरा से, लेकिन अभी भी हमारे पास थोड़ा स्कोप है कि हम अपने क्लाइमेटिक कंडीशन को डिग्रेड होने से बचा सकते हैं। तो जो ग्लोबल वार्मिंग है जिसकी वजह से क्लाइमेट चेंज ट्रिगर हो रहा है, तो ग्लोबल वार्मिंग के पोटेंशियल को डिफाइन किया जाता है कि वो ऐसे कौन से गैसेज हैं जिनका ग्रीन, अ, जो ग्रीन हाउस गैस है या जो ग्लोबल वार्मिंग है उसमें क्या कितना रोल रहता है उसका। तो सबसे इंपॉर्टेंट देखो कार्बन डाइऑक्साइड होता है। कार्बन डाइऑक्स-, अ, कार्बन डाइऑक्साइड का कितना रोल रहता है ग्लोबल वार्मिंग में। तो कार्बन डाइऑक्साइड अगर 1 है तो मीथेन का 42 से 70 टाइम्स, नाइट्रस ऑक्साइड का 280। तो इस तरह से देखेंगे जो ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल है वो इतना बढ़ता है, है ना। तो सबसे ज़्यादा एटमॉस्फेयर में क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है। लेकिन जो ग्लोबल वार्मिंग गैसेज है उसमें मीथेन का भी बहुत बड़ा योगदान है। तो यहीं पे जो मीथेन एमिशन होता है वो कहाँ कहाँ से होता है, तो जो राइस के खेत हैं, जो पैडी फील्ड्स हैं, वहाँ से मीथेन एमिशन होता है, है ना। मीथेन एमिशन होता है, तो उस मीथेन एमिशन को कम करने के लिए जो वियतनाम है वहाँ के फार्मर्स ने बहुत कुछ किया है। और कहा जाता है कि paddy contributes to around 8% of the human made methane in the atmosphere. अब समझो उस 8% को अगर हम 2% कर पाएँ तो हम अब क्लाइमेट चेंज के लिए या सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए हम बहुत बड़ा योगदान कर रहे हैं। तो ये न्यूज़ उसी के लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें प्रीलिम्स रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मीथेन एमिशन फॉलोइंग में कहाँ कहाँ से होता है। तो मीथेन एमिशन पैडी फील्ड रहेगा तो पैडी फील्ड को सही मारना है, वहाँ से मीथेन गैस एमिशन होता है। उसके बाद देखो एक यहाँ पे टॉपिक है बराक वैली। आपको पता होना है कि बराक वैली कहाँ है। बेसिकली इससे जो प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछेगा तो Barak valley is situated in which state, है ना, या रिल-, या विच पार्ट ऑफ इंडिया, तो चार ऑप्शन रहेगा उसमें। तो इसको अगर डिटेल से देखना है तो एक बार हम बस लुक कर लेंगे कि बराक वैली होता क्या है। तो बराक वैली जो है तीन जिला मिला के है, चाचर, हैलखंडी और करीमगंज। ये कहाँ पे है तीनों? तीनों जो है वो स्टेट ऑफ असम में है। फिर इसका नाम जो पड़ा है वो बराक रिवर पे पड़ा है। अब आपका काम होगा कि इस बराक रिवर का आप ओरिजिन पता करें, इस बराक रिवर की ट्रिब्यूटरीज का ख्याल रखें और ये बराक रिवर कहाँ जाके डिस्चार्ज करती है अपने वाटर को। तो इतना चीज़ पता होना है बराक रिवर के बारे में। अब वापस आते हैं हम अपने NEWSPAPER पे। तो इसमें एक न्यूज़ आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी रेलिवेंट है कि इंजीनियरिंग इन लोकल लैंग्वेज, है ना। तो अगर इसके बारे में एनालिसिस करने बोला तो आप इसमें क्या लिख सकते हैं। देखो, इंजीनियरिंग तो आप करा रहे हैं लोकल लैंग्वेज में, वंडरफुल है। आप उन स्टूडेंट्स को प्रमोट कर रहे हैं जो किसी वजह से अंग्रेजी मीडियम में नहीं पढ़ पाए थे, वो अब क्या करेंगे, वो अब लोकल लैंग्वेज में ही इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर पाएंगे, यानी कि वो स्किल डेवलपमेंट कर पाएंगे। तो अब इसको सिर्फ एक बहुत बड़ा ये नहीं बना के चलना है पॉजिटिव कि हम लोकल लैंग्वेज में इंजीनियरिंग पढ़ा दिए, ठीक है पढ़ा दिए, but what is the outcome, उसका रिजल्ट क्या आ रहा है, क्या उससे नौकरियां मिल रही हैं, क्या लोकल लैंग्वेज में ही इंजीनियरिंग पढ़ने से उन कैंडिडेट्स को <clears throat> जो रिक्वायर्ड, अ, स्किल है वो डेवलप हो रहा है उनमें। अभी देखो बहुत सारे रिपोर्ट्स आते हैं, कहा जाता है कि 90% ऑफ द इंजीनियर्स जो आ रहे हैं अभी they are very less skilled, वो एम्प्लॉयबल ही नहीं रहते हैं। तो ये जो एक नॉर्मल इंजीनियरिंग कॉलेजेस की बात चल रही है कि एम्प्लॉयबल नहीं रहते, और हम लोग अब लोकल लैंग्वेज में इंजीनियरिंग कॉलेज खोल रहे हैं, तो अगर लोकल लैंग्वेज इंश्योर कर रहे हैं तो हम ये भी इंश्योर करें कि उनको प्लेसमेंट हो, कंपनीज उनको रिक्रूट करें और सर्टेन टाइम तक रिक्रूट, ऐसा नहीं कि सिर्फ दिखाने के लिए रिक्रूट करके छः महीने में उनको निकाल दिया भैया बेंच पे बिठा दिया, उनको तरीके से नौकरी मिले। तो उसके लिए ये ज़रूरी है कि आप इंजीनियरिंग को तो लोकल लैंग्वेज में पढ़ाएँ, लेकिन जो अभी ग्लोबलाइजेशन का टाइम है, सब जगह अंग्रेजी की ज़रूरत है, तो आप किसी एक लैंग्वेज को फोर्स करके आप वर्ल्ड के साथ, अ, वर्ल्ड लेवल पे आप कॉम्पीट नहीं कर सकते, है ना। तो <clears throat> मेरा यही मानना है कि इंजीनियरिंग आप लोकल लैंग्वेज में करा रहे हो, अच्छी बात है, लेकिन बच्चों की कॉम्पिटेंसी डेवलप होनी चाहिए, बच्चों की स्किल डेवलपमेंट होनी चाहिए, इतनी स्किल डेवलपमेंट होनी चाहिए कि वो एम्प्लॉयबल रहें, एम्प्लॉयबल रहें। सिर्फ इस बात का हवा नहीं बनाना है कि हम लोकल लैंग्वेज में भी पढ़ा रहे हैं, सिर्फ पढ़ाना ही मकसद नहीं है, है ना। उस पढ़ाई से हमको आउटकम भी होना, उसको रोज़गार होना है। रोज़गार तभी होगा जब स्किल डेवलपमेंट होगा उसमें। तो ये इशू हो सकता है इसमें, but this is a very good initiative कि the impoverished, uh, students who are not able to get the proper English education, वो, uh, इन इंजीनियरिंग सब्जेक्ट्स को, uh, इन कॉलेज में पढ़ पाएंगे। तो इसके बाद वो क्या करेंगे, चाहे तो कॉलेज कुछ एक ब्रिज कोर्स करा दे, है ना, ब्रिज कोर्स करा दे कि जो स्किल या जो इंडस्ट्री रिक्वायर्ड है और जो हम यहाँ पे एकेडमिक्स में कर रहे हैं, तो एकेडमिक्स और इंडस्ट्री के बीच में एक ब्रिज लाने की बात कर सकते हैं ये लोग, है ना। जो स्टूडेंट <clears throat> लोकल लैंग्वेज में पढ़ रहे हैं उनको स्किल डेवलपमेंट के लिए हम एक ब्रिज कोर्स करा दें। तो इस टाइप का चीज़ अगर करें तो जाके ये जो इनिशिएटिव है यह सक्सेसफुल होगा, otherwise this will just be a futile exercise, है ना। बस एक गवर्नमेंट पॉलिसी की तरह सामने आ जाएगी, एक पॉपुलिस्ट पॉलिसी की तरह सामने आ जाएगी, इसका कोई आउटकम नहीं निकलेगा। अब इसके बाद अगर हम देखें तो ऐसा कुछ आर्टिकल नहीं है, काफ़ी, अ, पॉलिटिकल न्यूज़ ही, अ, सारा कुछ चल रहा है। अच्छा, ये जो पतंजलि का केस चल रहा है अभी सुप्रीम कोर्ट में, इस पतंजलि के केस से रिलेटेड अभी अब सुप्रीम कोर्ट दूसरी कंपनीज़ को भी पकड़ने लगी हैं कि जिनका मिसलीडिंग एड्स होता है, जिनका उन्होंने इंडियन मेडिकल एसोसिएशन को भी, अ, कटघरे में खड़ा किया है। तो ये जो न्यूज़ है ये हमारा एग्जाम्पल बन सकता है जुडिशियल एक्टिविज़म का, जुडिशियल एक्टिविज्म का। क्यों? क्योंकि इस इंसिडेंट में executive failed to check the quality, executive failed to regulate the Patanjali, so Indian Medical Association demean होके सुप्रीम कोर्ट जाती है और अपने लिए राइट्स की मांग करती है कि उनके जो, अ, मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट्स दिए जा रहे हैं, गलत बातें कही जा रही हैं। तो ये आ जाता है जुडिशियल एक्टिविज्म में, ठीक है। तो अगर एग्जीक्यूटिव एक टाइम पे फेल होता है तो उसको बैलेंस करने के लिए फिर जुडिशरी सामने आती है और वो जुडिशियल एक्टिविज्म का रूप ले लेता है। तो ये जो, अ, आर्टिकल है वो जुडिशियल एक्टिविज्म के एग्जाम्पल में हम लोग लिख सकते हैं। अब ये स्पाइसेस वाला जो न्यूज़ है ये हमने देखा था कि एवरेस्ट और M D, M D H के लिए रिलेटेड सिंगापुर और हांगकांग से कंप्लेन आया था कि उसमें कोई कंपाउंड मिला है जो कि हेल्दी नहीं होता है ह्यूमन कंजम्पशन के लिए, तो उसके लिए काफ़ी कुछ चल रहा है। तो ये हमने फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को काफ़ी तरीके से समझा था। फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री की जो मेजर चैलेंज है वो ये इंश्योर करना कि हम क्वालिटी इंश्योर करें, और अगर हम उसको एक्सपोर्ट करते हैं तो एक्सपोर्ट डायरेक्ट नहीं कर सकते हैं, उसके लिए हमको उनको कुछ ट्रीटमेंट करना पड़ेगा उनके प्रोडक्ट्स का, और ट्रीटमेंट जो ऐसा होगा जो एक्सपोर्ट क्वालिटी कहें तो अलग से उसको बनाया जा सकता है, जो ताकि, अ, ताकि जो प्रोडक्ट है उसको हम अगर दूसरी कंट्री में भेजें तो उस कंट्री में वो एक्सेप्टेबल हो, उस कंट्री में वो इन्वेजिव स्पीसीज़ ना बन जाए, ताकि वहाँ की स्पीसीज़ को, वहाँ के इन्वायरमेंट को कुछ नुकसान पहुँचे, वहाँ के लोगों को कुछ नुकसान पहुँचे। तो इसके लिए ये सब कार्रवाई की जाती है, है ना। तो अभी भी स्पाइसेस बोर्ड ऑफ इंडिया जो है इसको देख रही है कि हांगकांग और सिंगापुर ने जो बैन किया है एम डी एच और एवरेस्ट के, अ, स्पाइसेस मिक्स पे, उस पर किस तरह से चीज़ की, सही की जाए। और जो फूड रेगुलेशन है वो काम जो एफ एस एस आई का है, एफएसएसआई का है, क्या उसने ये इंश्योर किया कि प्रॉपर रेगुलेशन हो रहा है? <clears throat> अगर नहीं हो रहा है तो क्यों नहीं हो रहा है, है ना। तो इस सब पे प्रोब करने की ज़रूरत है। और हमारे लिए काम की चीज़ यही है कि अगर इस तरह का क्वेश्चन आता है कि ट्रेड रिलेटेड चैलेंजेस क्या-क्या हैं, एक्सपोर्ट रिलेटेड चैलेंजेस क्या-क्या हैं, तो उसमें एक एग्जांपल लिखा जा सकता है कि क्वालिटी इंश्योर करना बहुत बड़ा चैलेंज होता है, क्योंकि रिसेंटली हमने स्पाइसेस के केस में देखा कि हांगकांग और सिंगापुर से स्पाइसेस को का इंपोर्ट जो है वो बैन कर दिया गया था। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं Ramnavami violence in Murshidabad, high court से may ask EC to defer elections. ठीक है, अब जो कोर्ट है, कोर्ट ये कह रही है कि what is the use of elections when people can not celebrate in peace for 8 hours. इसको यूज़ किया जा सकता है जुडिशियरी की जो क्रिटिसिज्म की जाती है उन सब चीज़ों में। ज़्यादा हार्श नहीं होना है, नहीं तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लग जाएगा। जुडिशियरी को एक तरीके से क्रिटिसाइज़ करना है, इस तरह से क्रिटिसाइज़ करना है। कई बार ऐसा कहने को आता है, कई बार कई किताबों में ऐसा लिखा भी रहता है कि कुछ नॉमिनेटेड लोग जो हैं वो इलेक्टेड लोगों को अंडरमाइन करने की कोशिश करते हैं। तो नॉमिनेटेड लोग कौन हैं यहाँ पे? जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, है ना। इलेक्टेड लोग कौन हैं? जो, अ, एमएलए है, एमपी है, या जो, जो भी नेता लोग हैं, उनको अंडरमाइन करने की हमेशा कोशिश करते हैं। जो एग्जीक्यूटिव ब्यूरोक्रेसी है उसको अंडरमाइन करने की कोशिश करते हैं। कभी आईएएस अफसर को धमका दिए कि तुम कोट पहन के क्यों नहीं आया, कभी आईपीएस को बोल दिए कि तुम्हारा जूता साफ क्यों नहीं है। तो ये सब चीज़ें एक, आ, आ, पिक्चर पेश करती है कि एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी के बीच में जो तल्खी है हमेशा बरकरार रहती है। इस आर्टिकल से हमको ये मिलता है कि जो जुडिशियल एक्टिविज्म है और जुडिशियल ओवररीच है, इसके बीच का जो थिन लाइन है वो कैसे ब्रेक होता है, वो ये आर्टिकल बता रहा है। ये आर्टिकल ये बता रहा है कि वो डायरेक्ट बोलते हैं कि इलेक्शन का क्या यूज़ है जब लोग 8 घंटे के लिए पीसफुली सेलिब्रेट नहीं कर सकते, यानी कि आप इलेक्शन पे ही सवाल उठा रहे हैं, आप एडमिनिस्ट्रेशन को, इलेक्शन कमीशन को डायरेक्ट कर रहे हैं कि जहाँ पे लोग 8 घंटे पीसफुल सेलिब्रेट नहीं कर सकते उनको किसी भी तरह से अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनने का अधिकार नहीं है, इसलिए इलेक्शन डेफर होना चाहिए। तो ये स्टेटमेंट थोड़ा हार्श स्टेटमेंट है, है ना, थोड़ा हार्श स्टेटमेंट है, थोड़ा, अ, लंबे कॉन्स्टिट्यूशनल, अ, तरीके से समझें इसको तो इस तरह के कमेंट्स, अ, जो डेलिकेट बैलेंस है, अ, जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर का, उसको डिसबैलेंस करने का काम करती है। तो we are no one to say court कि आप ये मत बोलो, फिर कंटेम्प्ट आ जाएगा, लेकिन वी कैन क्रिटिसाइज देम कि एक पॉजिटिव क्रिटिसिज्म होना भी चाहिए कि जुडिशरी को एटलीस्ट जुडिशियल ओवररीच वाले सिचुएशन से बचना चाहिए और जुडिशियल एक्टिविज्म तक सीमित रहना चाहिए, है ना। तो ये आर्टिकल उसी से रिलेटेड है। अब देखो यहाँ पे <clears throat> रिसेंटली एक सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट आया था कि वीमेन अगर किसी लेबर फोर्स में हैं तो उनके लिए पॉलिसीज़ जो हैं, लीव एंटाइटलमेंट्स जो हैं, थोड़ी ज़्यादा उनके फेवरेबल होनी चाहिए, क्योंकि उनके और भी, अ, जो, अ, पॉलिसी फॉर्मुलेशंस हैं वो थोड़ा प्रैक्टिकल कंसिडरेशंस पे किए जाने चाहिए। ये बात थी सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट की। इसी बात को पे आर्टिकल लिखा गया है। ये आर्टिकल पढ़ा जा सकता है, रेलिवेंट है, लेकिन उतना ज़्यादा काफ़ी डीप में है, उतना ज़्यादा हमारे लिए काम की चीज़ नहीं है। हम इसमें थोड़ा बहुत इससे, अ, अपने लिए काम की चीज़ ले सकते हैं कि जैसे एक कमेंट है कि participation of, participation of women in the workforce is a matter not just of privilege but a constitutional entitlement that is protected by article 15। तो अगर स्टेट ऐसा मॉडल नहीं बनाती है कि जिसमें स्पेशल कंसर्न्स को टैकल किया जा सके which arise in the case of women, तो क्या होगा, वो आर्टिकल 15 के अगेंस्ट जाएगा। फिर पीरियोडिक लेबर सर्वे फोर्स को, periodic labour force survey report को कोट करते हैं और कहते हैं कि फीमेल लेबर फोर्स जो है कुछ टाइम से इंक्रीज हो रहा है, दैट जंप टू 37% और 4.2% का एक सिग्निफिकेंट हाइक मिला है। तो ये तभी हो पाया है जब हम वीमेन के लिए कंड्यूसिव एटमॉस्फेयर क्रिएट कर रहे हैं उनकी वर्किंग एनवायरनमेंट के लिए। कहा जाता है कि अगर वीमेन कम-, अ, कंप्लीटली पार्टिसिपेट करें इंडियन इकोनॉमी में तो जितना वो अनपेड वर्क करती हैं उसका 8 गुना उनको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा और जो देश की इकोनॉमी है उसमें 15-16% जीडीपी का तो यूँ ही ग्रोथ हो जाएगा उसमें, अगर वीमेन का पार्टिसिपेशन हुआ तो, है ना। तो इन सब को कैपिटलाइज करने के लिए ज़रूरत है कि जो भी पॉलिसीज़ हैं वो, जैसे लीव पॉलिसी है, जैसे हाउस इंटाइटलमेंट पॉलिसी है, जैसे ट्रांसफ़र पॉलिसी है, तो इन सब पॉलिसीज़ में वीमेन के लिए थोड़ा सा पॉलिसी कंसिडरेशन में इनके लिए जो भी स्पेशल केसेस हैं उनको थोड़ा प्रैक्टिकली और ह्यूमैनिटी, ह्यूमैनिटेरियन दृष्टि से देखना चाहिए। इसके साथ साथ हम आर्टिकल 15 का जो ऑब्लिगेशन है उसको भी इसी हिसाब से हम पूरा करते हैं, है ना। इसके बाद ये आर्टिकल जो है वो इंटरनल सिक्योरिटी से रिलेटेड है, इंटरनल सिक्योरिटी से, और ये जो है आ, आपके BPSC पॉइंट ऑफ व्यू से उतना रिलेवेंट नहीं है, लेकिन अगर नक्सलिज्म रिलेटेड सवाल आता है, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म, एक्सट्रीमिज्म का क्वेश्चन आता है, तो यहाँ से सवाल, आ, लिखा जा सकता है आंसर में कि किस तरह से लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म में अभी तक चेंजेस नहीं आए हैं। अभी तक जो गवर्नमेंट ने काफ़ी कुछ अचीव किया है, हमने देखा है, बट अभी भी सिचुएशन जो है ग्राउंड लेवल पे बहुत ही ग्रिम है। लोग अभी भी नक्सल्स बन रहे हैं, है ना। इतनी, इतना करने के डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स, इतने स्कीम्स, इतने, अ, जो उनके लिए योजनाएँ हैं, जो सरेंडर करेंगे उनके लिए योजना, उनको सज़ा कम की जाएगी उनकी, सब चीज़ें भी की गई, लेकिन उसके बावजूद भी जो रिज़ल्ट है उतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं आया। रीज़न क्या है कि बहुत सारा असला, बहुत सारा धन अभी भी माओइस्ट लोग के पास है, जो जिसका इस्तेमाल वो करते हैं और सिक्योरिटी फोर्सेस पे आए दिन अटैक करते रहते हैं। सबसे बड़ा बात कि गवर्नमेंट के अप्रोच में जो नक्सल को अप्रोच करने में जो सबसे बड़ा फ्लॉ ये है कि हर एक स्टेट को अपने आप में छोड़ दिया जाता है कि आप कैसे टैकल करेंगे सिचुएशन को, उनके लिए कोई कॉम्प्रिहेंसिव प्लान नहीं बनाया जाता है, है ना। और सबसे बड़ी बात कि पार्टी लाइन पे डिवीज़न हो जाता है। अगर कोई पर्टिकुलर पार्टी सरकार में है तो वो क्या होगी, वो थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी उनके लिए, कोई दूसरी पार्टी आएगी तो वो थोड़ा हार्ड हो जाएगा। तो क्या है, कंसिस्टेंसी ख़त्म हो जाती है जो नक्सल ऑपरेशंस हैं उसमें। इसके कारण जो लो टाइम होता है गवर्नमेंट का जिसमें वो सॉफ्ट अप्रोच लेते हैं, वहाँ पे नक्सल्स फिर से वहाँ अराइज हो जाते हैं, ठीक है। तो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म जो है एक नेशनल प्रॉब्लम है, ये पता है, लेकिन ये तब तक सॉल्व नहीं होगा जब तक state forces central arm forces के साथ लड़ें, उनके साथ एक सब्सिडरी रोल करें, या स्टेट पुलिस जो है वो विथ इंटेलिजेंस, जितना ग्राउंड इंटेलिजेंस स्टेट पुलिस का स्ट्रांग होता है, बाकी सारे एजेंसीज का नहीं होता है, तो वो स्टेट पुलिस जो है अपने इंटेलिजेंस के बेसिस पे सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस को तरीके से उनको चीज़ों को अवगत कराए, है ना। राइटर इसमें यह भी कहते हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेस का एक लिमिट होता है, वो एक लिमिट तक ही काम कर सकते हैं। किसी एरिया में नक्सल का बहुत अप्रोच है तो वो नक्सल को वहाँ से हटा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो वापस एडमिनिस्ट्रेशन करना है वो तो लोकल को ही करना है ना, वो लोकल लोगों को वहाँ पे लोकल पुलिस को ही इंश्योर करना है वहाँ की लॉ एंड ऑर्डर इश्यूज़। तो ये सब इश्यूज़ जो हैं वो रेजोनेंस वाले इशू आती हैं कि एक साथ एक दूसरे लोगों के साथ तरीके से सिंक में काम कर रहे हैं या नहीं, ठीक है। फिर एक रीज़न बताते हैं कि इंडिया की फॉरेस्ट कवर अभी भी कंटिन्यूसली डिन्यूड हो रही है और ऐसा एस्टिमेट है कि 2008-9 के बाद टोटल 3,06,000 hectare of forest land was diverted for non forestry use. अब जो नक्सल्स हैं वो क्या हैं, आइदर वो ट्राइबल्स हैं, आइदर वो ऐसे पॉपुलेशन है जिनका फुली डिपेंडेंट किस पे होता है, फॉरेस्ट पे होता है। एक बार फॉरेस्ट को आपने ख़त्म कर दिया, फॉरेस्ट को आपने माइनिंग के लिए निपटा दिया, जो ज़मीनें थी उसको माइनिंग के लिए निपटा दिया, जो पहाड़ थे उसको निपटा दिया, तो अब क्या होगा, अब जो लोग होंगे वो बेरोज़गार हो जाएंगे। अब वो डिपेंड थे फॉरेस्ट पे तो वो बेरोज़गार हो जाएंगे। अब क्या होगा, तो वो हथियार थाम लेंगे। तो वन ऑफ द रीज़न है कि अभी भी नक्सलिज्म इतना ज़्यादा प्रोमिनेंट है और बढ़ ही रहा है, उसमें थोड़ा कम होने का काम नहीं आया। यह आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगेन क्लाइमेट चेंज की दृष्टि से। इसमें बहुत सारे फैक्ट्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो क्लाइमेट चेंज के आंसर में हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इसको आप देख सकते हैं। इसमें बहुत सारे अच्छे अच्छे फैक्ट्स हैं, जो रिसेंट इंसिडेंट्स क्या-क्या हुए हैं, कितना परसेंट कौन से एरिया में कितना हुआ है। तो ये सब आपके क्लाइमेट चेंज का जो क्वेश्चन है, जो डिजास्टर मैनेजमेंट का क्वेश्चन है, उसमें भी ये अच्छा लिख सकते हैं इससे।
इसके बाद <clears throat> और कोई आर्टिकल नहीं है। यहाँ पे बैटरी स्टोरेज की बात हो रही है। बैटरी स्टोरेज कहाँ यूज़ होगा? इलेक्ट्रिक व्हीकल में यूज़ होगा। इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड अगर तुम देखना चाहो तो हिंदू का एक आर्टिकल हम लोग देखते हैं कि how India is planning to boost EV production. Electrical vehicle production में अभी देखो इलॉन मस्क आने वाले थे इंडिया, फिर शायद उनका कैंसिल हो गया प्लान। तो इलॉन मस्क क्या प्लान कर रहे हैं कि इंडिया में कुछ फैक्ट्री स्टैब्लिश करना चाह रहे हैं। वो फैक्ट्री जो स्टैब्लिश करेंगे वो इसलिए करेंगे कि अभी वर्ल्ड ओवर में चाइनीज़ इन्फ्लुएंस काफ़ी बढ़ रहा है। किसमें? इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग में। चाइनीज़ ऑलरेडी अपने आप को एक ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब बना चुका है। Cheap labour, less production cost, तो दाम कम हो जाता है, कॉस्ट रिड्यूस हो जाता है। जब कॉस्ट रिड्यूस होता है मैन्युफैक्चरर्स जो कंपनी है वो उन वहाँ के मैन्युफैक्चरर को प्रीफर करती है आउटसोर्सिंग के लिए। तो अब ये चीज़ इंडिया अपने यहाँ लाना चाह रहा है under make in India scheme. इसके साथ साथ बहुत सारी पीएलआई के अंदर देंगे, जैसे प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव होता है, उसमें हम इनको इंगेज करेंगे ताकि हम इलेक्ट्रिक व्हीकल की प्रोडक्शन को बढ़ाएं, हमारा जो टेक्नोलॉजी है उस इलेक्ट्रिक व्हीकल में इंक्रीज़ हो, हमारा ऑटोमेटिव सेक्टर जो है वो उससे फ़ायदेमंद हो और अल्टीमेटली उसका फ़ायदा हो। तो इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड गवर्नमेंट ने एक पॉलिसी डिसीजन लिया है कि इंडिया को इलेक्ट्रिक व्हीकल का मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना है। इसके लिए मिनिमम कैप जो है यहाँ पे रखा गया है कि 4150 करोड़ आपको मिनिमम इन्वेस्ट करना पड़ेगा, तब आपको जाके हम बहुत सारे पॉलिसीज़ में फ़ायदे हैं वो हम आपको फ़ायदे देंगे। ठीक है, तो हिंदू में इतना सफिशेंट था, इसके अंदर बहुत डीप में चीज़ें हैं, ज़रूरत नहीं, ज़रूरत की नहीं है। तो आज के NEWSPAPER में ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं था, है ना, तो जितना बताया गया है उतना ढंग से पढ़ लीजिए, मोर देन सफिशेंट है। और जो अपना स्टैटिक सिलेबस है उसको ज़रूर रिवाइज़ करते रहिए, जो टॉपिक पूछा गया उससे भी रिलेटेड, या फिर जो सब्जेक्ट वाइज है, 15 दिन एक सिलेबस को टारगेट करके, एक सब्जेक्ट को टारगेट करके आगे बढ़ते रहना है, तो क्या होगा, हमारा सिलेबस जल्दी ख़त्म हो जाएगा परीक्षा से पहले। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।